YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो अपनी तैयारी कर रहे थे library science की नेट की हम तैयारी कर रहे हैं, जिसमें एक हमारा प्रैक्टिस टेस्ट चल रहा है, जिसमें ट्वेंटी क्वेश्चन का आपका डेली एक टेस्ट होता है। टेस्ट आपका चला है जो हमने पढ़ लिया है, तो उन्हीं में से आपके जो क्वेश्चन है वो उनका टेस्ट आपका चल रहा है। ट्वेंटी क्वेश्चन का डेली एक टेस्ट होता है। चलिए अब हम अपने क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला जो क्वेश्चन हमारा है, पहला फर्स्ट क्वेश्चन जो है, पहले क्वेश्चन में पूछा गया इसमें which of the following library service is finished in a very short time in a moment if possible. निम्न पुस्तकालय सेवाओं में से कौन सी सेवा है जो बहुत ही कम समय में पूर्ण हो जाती है, यदि संभव हो तो एक क्षण में। यदि पॉसिबल हो तो कितने क्षण में, यानी एक ही क्षण में, in a moment. Option A documentation service, प्रलेखन सेवा। Option B long range reference service, दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। Option C short range reference service, अल्पकालीन त्वरित संदर्भ सेवा। Option D all of these, ये सभी। दस सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन फर्स्ट का राइट आंसर क्या है तो बताना आपको। जो सेवा यानी कौन सी वो सेवा है, कौन सी वो सर्विस है जो बहुत ही कम समय में कंप्लीट हो जाती है, यदि पॉसिबल हो तो, यानी इनको शॉर्ट टाइम में, जो पॉसिबल हो तो शॉर्ट ही टाइम में। तो इसका राइट आंसर क्या है? राइट आंसर आपका हो जाएगा शॉर्ट रेंज रेफरेंस सर्विस, अल्पकालीन त्वरित संदर्भ सेवा। ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है, A service which directs a user to an appropriate source of information or data required is known as dash services. उपभोक्ता को आवश्यक जानकारी या डाटा के उपयुक्त स्रोत तक पहुंचाने वाली सेवा को कहा जाता है। तो सेवा जो सर्विस है उसको क्या कहा जाएगा? ऑप्शन ए रेफरेंस संदर्भ सेवा, option B S D I, option C anticipating प्रत्याशित सेवा, ऑप्शन डी रेफरल सेवा। तो कौन सी सेवा? रेफरल सेवा। तो दस सेकंड आपको मिली है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का राइट आंसर क्या है? तो जो उपभोक्ता जो यूजर्स होते हैं उसको आवश्यक जो जानकारी है या फिर डाटा के उपयुक्त जो स्रोत होते हैं वहाँ तक पहुँचने के लिए जो सेवा चाहिए, जो सर्विस है, उसको क्या बोला जाता है? चलिए आपका टाइम समाप्त हो। राइट आंसर है इसका रेफरेंस संदर्भ सेवा, ऑप्शन ए करेक्ट है। रेफरेंस या संदर्भ सेवा जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the time is a very important factor between. निम्न में से कौन सी सेवा के बीच समय एक महत्वपूर्ण घटक है? समय क्या है? एक महत्वपूर्ण घटक है।
महत्वपूर्ण घटक है? Option A reference and documentation services, संदर्भ एवं प्रलेखन सेवा। Option B indexing and abstracting services, अनुक्रमणिका और सारकरण सेवा। Option C ready reference service and long range reference service, प्रस्तुत संदर्भ सेवा और दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। Option D C S and S D I, case एवं एम डी आई। तो 10 सेकंड में आपको राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होगा? 10 सेकंड आपको मिली है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो जो इसमें से पूछा गया है जो सर्विस है उसके बीच जो समय है उसका एक महत्वपूर्ण जो घटक है वो क्या होता है? तो महत्वपूर्ण घटक होता है ready reference service and long range reference service, प्रस्तुत संदर्भ सेवा और दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth, What is called ready reference source which can be referred for guidance in any occupation, art or study? उस रेडी रेफरेंस स्रोत को क्या कहा जाता है जिसे किसी भी व्यवसाय, कला या अध्ययन में मार्गदर्शन के लिए संदर्भित किया जा सकता है? ऑप्शन ए हैंडबुक, हस्त पुस्तिका। Option B manual, option C year book, वार्षिकी ग्रंथ। ऑप्शन डी ट्रीटेज, निबंध। तो 10 सेकंड आपको मिले है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का करेक्ट आंसर क्या है? तो क्वेश्चन फोर्थ का राइट आंसर आपको बताना है। 10 सेकंड के अंदर अंदर इसका राइट आंसर देना है। क्वेश्चन फोर्थ का जो संदर्भित किया जा सकता है तो उस रेडी रेफरेंस स्रोत को क्या बोला जाता है जिसे किसी भी व्यवसायिक कला या अध्ययन में मार्गदर्शन के लिए संदर्भित किया जा सकता है? तो संदर्भित किसे को किया जा सकता है? चलिए इसमें जो संदर्भित किया जा सकता है इसमें कोई सा भी ऑप्शन क्या है इसमें आपका करेक्ट नहीं दिया गया है। तो इसमें कोई सा ऑप्शन क्या है आपका करेक्ट नहीं दिया गया है। तो इसमें या तो आपका गजेचर क्या हो जाता, ये गजेचर आपका आ जाता, गजेटर अगर आपका होता या फिर एटलस होता, एनुअल्स जो ईयर बुक होती है ये आपका होता। इसमें कोई भी आंसर आपका करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, Who say that references service is the process of establishing contact between reader and his document in a personal way? यह किसका कथन है कि संदर्भ सेवा पाठक एवं उसके प्रलेख के मध्य व्यक्तिगत रूप से संपर्क स्थापित करने की प्रक्रिया है, प्रोसेस है। Option A Margaret Hutchinson, option B S R Ranganathan, option C James I Wire, option D Joseph Jeans. तो 10 सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड में राइट आंसर आपको देना है कि जो रेफरेंस सर्विस है वो एक प्रोसेस है किसका, एस्टैब्लिशिंग कॉन्टैक्ट बिटवीन रीडर और डॉक्यूमेंट का, यानी पर्सनल वे में। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 10 सेकंड आपको मिली थी। क्वेश्चन फिफ्थ का करेक्ट आंसर है S R Ranganathan, option B right answer होगा।
S R Ranganathan correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, digital reference service can be offered through. Digital संदर्भ सेवा किसके द्वारा प्रदान की जा सकती है? तो जो डिजिटल संदर्भ सेवा है वो किसके द्वारा प्रदान की जाएगी? डिजिटल रेफरेंस सेवा सर्विसेज में पूछी गई है, किसके द्वारा वो प्रदान की जा सकती है? Option A fax, option B OPAC, option C ask your librarian, option D consortia. तो 10 सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन सिक्स का करेक्ट आंसर क्या है? तो डिजिटल संदर्भ सेवा जो है वो किसके द्वारा ऑफर की जाती है या प्रदान की जा सकती है? तो किसके द्वारा प्रदान की जाएगी? 10 सेकंड मिली है, 10 सेकंड में राइट आंसर आपको देना था। चलिए आपका जो टाइम है वो समाप्त हुआ। राइट आंसर इसमें हो जाएगा आस्क your librarian. तो किससे, यानी जो लाइब्रेरियन होते हैं उससे पूछकर। तो डिजिटल जो संदर्भ सेवा है वो पुस्तकालय अध्यक्ष द्वारा जो कंप्यूटर आधारित जो उपयोगकर्ता होते हैं, यूजर्स होते हैं, उनको दी जाने वाली एक व्यक्तिगत सहायता है, हेल्प है। इसमें हर यानी विभिन्न मीडिया आपकी शामिल होती है, जैसे ईमेल आपका होता है, सबसे पहले क्या आता है, ईमेल आपका आ जाएगा। इसके बाद आता है वेब फॉर्म, वेब फॉर्म होता है और वीडियो चैट इसमें आता है, वीडियो चैट इसमें होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, web form is used in. Web form का प्रयोग किस में किया जाता है? जो वेब फॉर्म होती है उसका प्रयोग किस में किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किस में वेब फॉर्म का यूज किया जाता है? Option A synchronous virtual reference services, समकालिक आभासी संदर्भ सेवा, समकालिक आधारित जो है आपका समकालिक आभासी संदर्भ सेवा। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी है आपका S asynchronous virtual reference service. Option C both A और बी, ए और बी दोनों। Option C none of the above, उपयुक्त में से कोई नहीं। चलिए 10 सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन नंबर 7 का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो वेब फॉर्म जो है उसका जो प्रयोग है वो किस में किया जाता है? वेब फॉर्म का प्रयोग किस लिए किस किया जाता है? चलिए वेब फॉर्म का जो यूज़ है वो किया जाता है asynchronous, asynchronous virtual reference service, सहकालिक आभासी संदर्भ सेवा में इसका यूज़ किया जाता है। तो वेब फॉर्म का अर्थ होता है कि जो कोई भी जो सूचना होती है, कोई भी जो सूचना होती है वो वेबसाइट से, वेबसाइट के माध्यम से ईमेल में किया जाए या टेक्स्ट किया जाए उसे वेब फॉर्म कहते हैं। या तो उसे ईमेल के द्वारा भेज दिया जाए या फिर टेक्स्ट आपका किया जाए, तो वो क्या होता है, वो वेबसाइट वेब फॉर्म आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 8, Who formulated the concept of reference service? संदर्भ सेवा की अवधारणा किसने दी? संदर्भ जो सेवा है उसकी जो अवधारणा है वो किसने दी थी? Option A Samuel Sweet Green, option B Calvin Mooers, option C J H Sahra, option D William A Katz. तो 10 सेकंड आपको मिले है। क्वेश्चन 8 का करेक्ट आंसर क्या है? तो संदर्भ सेवा है उसकी जो अवधारणा है वो किसने दी थी? तो अवधारणा की इसमें बात की गई है, अवधारणा है वो किसने दी है? तो अवधारणा किसने दी थी? तो संदर्भ सेवा की जो अवधारणा है वो देने वाले थे Samuel Sweet Green. Option A correct है, Samuel Sweet Green correct answer होगा। तो संदर्भ सेवा की जो अवधारणा है सबसे पहले यानी सर्वप्रथम कब दी गई थी? 1876 में। तो 1876 में सबसे पहले दी गई थी किसके द्वारा? सैमुअल स्वेट ग्रीन के द्वारा। संदर्भ सेवा की परिभाषा, संदर्भ सेवा की जो डेफिनेशन है, परिभाषा जो है वो जो डॉक्टर एस आर रंगनाथन है उनके अकॉर्डिंग कुछ और आपकी है। तो संदर्भ सेवा का मिनिमम, मिडलिंग और मैक्सिमम सिद्धांत जो है वो सैमुअल रोदेस्टिन द्वारा दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question 9, preparation, service and assimilation are the main stages involve in. तैयारी, सेवा तथा आत्मसातकरण करना डैश के मुख्य चरण है। तो किसके मुख्य चरण हो गए ये इसमें पूछे गए। तो मुख्य चरण किसके हैं? Option A C A S, option B user education service उपभोक्ता शिक्षा सेवा, ऑप्शन सी इनिशिएशन सर्विस दीक्षा सेवा, option D long range reference service दीर्घकालीन संदर्भ सेवा। 10 सेकंड आपको मिले है। क्वेश्चन नंबर 9 का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड में राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन 9 का करेक्ट आंसर क्या होगा? चलिए 10 सेकंड के अंदर अंदर राइट आंसर आपको देना था क्वेश्चन। तो तैयारी, सेवा और जो आत्मसातकरण करना वो किसके मुख्य चरण है? तो मुख्य चरण जो होता है क्वेश्चन 9, तो ये किसके मुख्य चरण होते हैं? मुख्य चरण है लॉन्ग रेंज रेफरेंस सर्विस दीर्घकालीन संदर्भ सेवा के। ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 10, क्वेश्चन नंबर 10 है which theory of reference service of the following prescribes that assistant should be limited to instruction and guidance only. निम्न में से संदर्भ सेवा के कौन से सिद्धांत ने बताया है कि सहायता केवल निर्देश तथा मार्गदर्शन तक सीमित होनी चाहिए? कहाँ तक? मार्गदर्शन तक सीमित होनी चाहिए। ऑप्शन ए कंजर्वेटिव अनुदार, ऑप्शन ए क्या है? कंजर्वेटिव अनुदार, ऑप्शन बी लिबरल उधार, ऑप्शन सी मॉडरेट माध्यमिक, ऑप्शन डी मैक्सिमम अधिकतम। तो 10 सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन 10 का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड में राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 10 का करेक्ट आंसर क्या होगा?
क्वेश्चन टेन का राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन टेन का करेक्ट आंसर है कंजर्वेटिव, अनुदार, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है eleven, mobile library is a kind of which service. Mobile library किस तरह की सेवा है? तो जो मोबाइल library होती है वो किस तरह की सर्विस है, किस तरह की सेवा है? ऑप्शन ए रेफरेंस सर्विस, संदर्भ सेवा। Option B extension service, extension सेवा। Option C ready reference service, तैयार संदर्भ सेवा। Option D long range reference service, लंबी दूरी की संदर्भ सेवा। दस सेकंड आपको मिला है। क्वेश्चन इलेवन का करेक्ट आंसर क्या है? तो मोबाइल library जो सर्विस है, सेवा है, वो किस तरह की सेवा होती है? क्वेश्चन इलेवन में तो ये किस तरह की सेवा होती है? ये सेवा होती है, ये जो सर्विस है रेफरेंस सर्विस की संदर्भ सेवा, ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन इलेवन का ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है रेफरल सर्विस इज, संदर्भ सेवा डैश है। जो संदर्भ सेवा होती है वो क्या होती है? Option A direct user to a sources of information, प्रयोक्ता से सीधा सूचना के स्रोत तक। Option B helping reader in selection of right book, सही पुस्तक चुनने में पाठक की सहायता। Option C the other name of abstracting service, सारांश सेवा का अन्य नाम। Option D the other name of indexing services, सूचकांकन सेवा का अन्य नाम। तो दस सेकंड आपको मिली है, दस सेकंड में राइट आंसर बताना है। जो रेफरल सर्विस है, सर्विस है या संदर्भ सेवा जो होती है वो क्या होती है? तो संदर्भ सेवा है क्या? चलिए, संदर्भ जो सेवा होती है वो होती है direct use to a sources of information, प्रयोक्ता से सीधा सूचना के स्रोत तक। जो प्रयोक्ता होते हैं उनसे सीधा जो सूचना के जो स्रोत होते हैं, जो सोर्स होते हैं वहां तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है which reference sources is not use to provide ready reference service. कौन सा संदर्भ सेवा स्रोत तत्काल संदर्भ सेवा हेतु प्रयुक्त नहीं होता है? किसके यानी संदर्भ के प्रयुक्त नहीं होगा। Option A dictionary, option B year book वार्षिकी, ऑप्शन सी जर्नल पत्रिका, ऑप्शन डी बिब्लियोग्राफी ग्रंथ सूची। चलिए दस सेकंड मिली है आपको, दस सेकंड में राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर क्या है? तो संदर्भ सेवा स्रोत जो तत्काल संदर्भ हेतु प्रयुक्त नहीं होता है, तो कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर है जर्नल पत्रिका, ऑप्शन सी करेक्ट है, जर्नल या पत्रिका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, Conservative, moderate and liberal theories of reference service are given by. संदर्भ सेवा के रूढ़िवादी, संयत मार्गी और उदारवादी सिद्धांत किसके द्वारा दिए गए हैं? तो किसके द्वारा ये दिए जाते हैं? Option A S R Ranganathan, option B James Ingerson Wire, option C Krishna Kumar, option D Samuel Rothstein. तो 10 सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर क्या है? तो जो कंजर्वेटिव, मॉडरेट और जो लिबरल थ्योरी है रेफरेंस सर्विस की वो दी गई है, किसके द्वारा दी गई है? संदर्भ सेवा के रूढ़िवादी, संयत मार्गी और उदारवादी सिद्धांत, उदारवादी सिद्धांत जो है वो किसके द्वारा दिए गए हैं? तो किसके द्वारा दिए गए थे? ये दिए गए हैं James Ingerson Wire. James Ingerson जो वायर है, तो जेम्स आई वायर इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन क्वेश्चन 14 का ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 15। क्वेश्चन 15 है reference service is the process of establishing contact between a reader and his documents is a personal way. Who say this? व्यक्तिगत सेवा द्वारा पाठक तथा पुस्तक के मध्य संबंध स्थापित करने को संदर्भ सेवा कहते हैं। यह कथन किसका है? तो जो स्टेटमेंट थी ये किसने दी है? Option A Louis Source, option B Margaret Hutchinson, option C doctor S R Ranganathan, option D William Warner Bishop. तो क्वेश्चन नंबर 15 का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड आपको मिले, 10 सेकंड में राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन 15 का करेक्ट आंसर क्या है? तो व्यक्तिगत सेवा के द्वारा जो पाठक या पुस्तक के मध्य जो संबंध स्थापित करने को संदर्भ या रेफरेंस सर्विस जो बोला गया है, ये जो स्टेटमेंट थी ये किसने दी है? तो जो ये स्टेटमेंट थी ये स्टेटमेंट देने वाले थे डॉक्टर एस आर रंगनाथन, जिन्हें जनक library का यानी फादर भी बोला जाता है, जनक भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, What is the height of Mount Everest? This question comes under the purview of. Mount Everest की ऊंचाई क्या है? यह प्रश्न निम्नलिखित में संबंधित है। तो जो माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है, जो ऊंचाई है, तो ये प्रश्न जो है ये क्वेश्चन किससे एसोसिएट करता है, किससे संबंधित आपका है? Option A ready reference service, तत्काल संदर्भ सेवा से। Option B long range reference service, व्यापक संदर्भ सेवा से। Option C information finding service, सूचना प्राप्ति सेवा से। Option D comprehensive reference service, विस्तृत संदर्भ सेवा से। 10 सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन 16 का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड में राइट आंसर देना है। जो हाइट है माउंट एवरेस्ट की वो किससे संबंधित है? तो ये क्वेश्चन किससे संबंधित होगा? चलिए क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर है रेडी रेफरेंस सर्विस, तत्काल संदर्भ सेवा से। ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 16 का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 17।
क्वेश्चन 17 है, how many bases are there for the long range reference service. व्यापक संदर्भ सेवा के कितने मुख्य आधार हैं? तो व्यापक संदर्भ सेवा जो है उसके कितने मुख्य आधार हो गए? Option A 3, option B 5, option C 6, option D 2। तो कितने आधार होते हैं? 10 सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन 17 का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड में राइट आंसर देना है कि व्यापक संदर्भ सेवा के कितने मुख्य आधार हैं। तो कितने मुख्य आधार हो गए लॉन्ग रेंज जो रेफरेंस सर्विस है उसके जो आधार होते हैं वो कितने हो गए? क्वेश्चन 17 में राइट आंसर है 3। कितने आधार है? 3, 3 आपके आधार है। ऑप्शन ए करेक्ट है। चलिए कौन कौन से होता है? एक तो प्रिपरेशन होता है यानी तैयारी, पहला होता है प्रिपरेशन तैयारी, पहले नंबर पर प्रिपरेशन यानी तैयारी आपका आता है। दूसरा सेकंड नंबर पर होता है सेवा यानी सर्विस, सेवा जो सर्विस होती है सेवा हो गया। तीसरे नंबर पर आता है एसिमिलेशन, थर्ड नंबर पर क्या है? एसिमिलेशन आपकी है, एसिमिलेशन हो गया। जो आत्मसातकरण होता है ये क्या है? आत्मसातकरण आपका होगा, ये तीनों होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 18। अब आता है क्वेश्चन नंबर 18, in which country was the reference service first started. संदर्भ रचना रेफरेंस वर्क शब्द पहली पुस्तकालय पत्रिका में वर्ष डैश के वर्ष डैश में हुआ था। तो कौन से में हुआ था ये आपसे पूछा गया। संदर्भ जो सेवा है उसका जो प्रारंभ है वो सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? तो किस देश में हुआ था ये इसमें पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर चलिए ऑप्शन ए है 1876। जो संदर्भ रचना रेफरेंस वर्क शब्द पहली पुस्तकालय पत्रिका में वर्ष डैश में सामने आया था। तो कब सामने आया है ये इसमें पूछा गया है। ऑप्शन ए 1876, ऑप्शन बी 1883, ऑप्शन सी 1891, ऑप्शन डी 1893। तो 10 सेकंड में आपको राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर क्या है? तो करेक्ट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से अपना राइट आंसर बताइए। चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त। तो राइट आंसर है इसमें 1891, ऑप्शन सी करेक्ट है, 1891 करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 19, क्वेश्चन नंबर 19 है अब आपका संदर्भ सेवा की संकल्पना पहली बार, जो संदर्भ सेवा है उसकी जो संकल्पना है वो पहली बार डैश के द्वारा आरंभ की गई थी। तो किसके द्वारा आरंभ की गई थी? ऑप्शन ए एस Parthasarathi, option B Melville Dewey, option C Samuel S Green, option D Justice Windsor. तो 10 सेकंड आपको मिले है। क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड में आपको राइट आंसर देना है। क्वेश्चन 19 का करेक्ट आंसर क्या होगा? जो संदर्भ सेवा की जो संकल्पना है वो पहली बार किसके द्वारा आरंभ हुई थी? तो किसने आरंभ की थी, किसने स्टार्ट की थी? तो स्टार्ट करने वाले थे Samuel S Green. Option C correct है, Samuel S Green correct answer है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, संदर्भ रचना रेफरेंस वर्क शब्द पहली बार पुस्तकालय पत्रिका में वर्ष डैश में सामने आया। तो कब सामने आया था ये इसमें पूछा गया है। ऑप्शन ए 1876, ऑप्शन बी 1883, ऑप्शन सी 1891, ऑप्शन डी 1893। तो 10 सेकंड में आपको राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 20 का करेक्ट आंसर क्या होगा? जो संदर्भ रचना रेफरेंस वर्क शब्द पूछा गया है कि वो पहली बार पुस्तकालय पत्रिका में वर्ष में कौन से वर्ष में सामने आया था, तो कौन से वर्ष में ये सामने आया था ये बताना था। तो कौन सा वर्ष था वो? 1891, ऑप्शन सी करेक्ट है। ये लास्ट क्वेश्चन आपका था। चलिए आपके, आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही पाए हैं, कितने क्वेश्चन का आंसर आपसे आता था, जिनको आंसर आपको पता था। चलिए जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.